नमस्कार दोस्तों, B K Education में आपका स्वागत है। आज हम लेके आए हैं बिहार पुलिस vacancy. बिहार पुलिस में यूपी बिहार एसआई की vacancy है। जैसा कि आपने थंबनेल रीड कर लिया होगा। विभिन्न प्रकार की भर्तियों को अपडेट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर सब्सक्राइब न किए हों तो सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। आप इस vacancy के बारे में देख सकते हैं और आप खुद स्वयं जाके B P double S C dot B I H dot N I C dot in पर जाके चेक कर सकते हैं। हम बात कर, आप करें तो ऑनलाइन डेट की, तो ऑनलाइन आप डेट देख सकते हैं 16 अगस्त 2020 है। और जो फॉर्म फिलअप करने की लास्ट डेट है वो 24 सितंबर 2020 है। विज्ञापन संख्या में आप देखिए तीन बटा दो हज़ार बीस में आपके वहाँ जाके चेक कर लीजिएगा। पुलिस एसआई की vacancy है उन्नीस सौ अंठानवे पोस्ट, एक सर्जेंट है इसमें प्राक्षर अवर निरीक्षक का 215 पोस्ट। अब हम vacancy के डिटेल्स में जाके अगर बात करते हैं कि इसमें जो एग्ज़ाम होगा, आप लिखित प्रयोगात्मक परीक्षा पहले होगा, प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा। परीक्षा में अगर देखें तो 200 अंकों का पेपर होगा पहले, उसमें सौ क्वेश्चन होंगे, दो घंटे का होगा पेपर। और मुख्य परीक्षा की बात करें तो ये भी 200 प्रश्न का होगा, दो घंटे का होगा, सौ क्वेश्चन होंगे इसमें, ये भी दो घंटे होगा। निगेटिव मार्किंग आप देख सकते हैं कि पॉइंट टू अंक काट लिया जाएगा। अब हम आगे चलते हैं। इसमें जो है अगर हम योग्यता बात करें कि आ, क्या क्वालिफिकेशन रहेगा, तो अभ्यर्थी शैक्षणिक योग्यता में एक अगस्त 2020 के पहले पास होना चाहिए। इसके पूर्व किसी मान्यता प्राप्त विद्यालय स्नातक परीक्षा, ग्रेजुएशन या राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त एक समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। अभ्यर्थी की अगर उम्र देखी जाए, एज की बात करें तो एक जनवरी 2020 से एज लिया जाएगा इसमें। जनरल के लिए जो है न्यूनतम उम्र जो है बीस वर्ष रखा गया है, अधिकतम सैंतीस वर्ष रखा गया है। ओबीसी के लिए और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए अगर देखा जाए तो बीस साल रखा गया है, अधिकतम चालीस साल रखा गया है। और अनारक्षित के लिए सामान्य कोटे में पिछड़ा वर्ग, अंत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए अगर देखा जाए तो न्यूनतम उम्र बीस वर्ष और अधिकतम चालीस वर्ष। ये जो है ये ई डब्ल्यू एस है, ई डब्ल्यू एस की ये जो एज दे रखा है। अब हम आगे चलते हैं। आगे अगर हम बात करें आरक्षण में, तो आरक्षण आपको पता ही है कि केवल बिहार को वालों के लिए मिलेगा, बिहार पदों के लिए जो बिहार के निवासी हैं, और जो अदर स्टेट के हैं उनको आरक्षण नहीं मिलेगा। ऊंचाई जो भी vacancy मांगा है अगर देखें तो अनारक्षित के लिए सामान्य वर्ग के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और ओबीसी के लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर और महिलाओं वर्ग के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर।
और महिलाओं में न्यूनतम वजन 48 किलो होना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए। और सीना जो चेस्ट होता है अगर देखें, उसमें चेस्ट की अगर बात करें हम सिर्फ पुरुषों के लिए, तो अनारक्षित कोटे में सामान के लिए जो है बिना सीना फुलाए फुलाए 100 सेंटीमीटर, छियासी सेंटीमीटर फुलाकर अनुसूचित जाति के लिए आप देख सकते हैं 79 है, 84। और अगर हम बात करें फिजिकल दक्षता दौड़ की, जो फिजिकल टेस्ट होगा उसमें अगर दौड़ लें तो पुरुषों के लिए एक मील दौड़ के लिए छः मिनट तीस सेकंड चाहिए। छः मिनट तीस सेकंड में आपको दौड़ कंप्लीट कर लेना है। और महिलाओं के लिए अगर देखें तो एक किलोमीटर की दौड़ के लिए छः मिनट चाहिए। इसके लिए इससे अधिक समय लेने वाले अभ्यर्थी असफल घोषित कर दिए जाएंगे। अब इसमें ऊंची कूद की बात करें पुरुषों के लिए तो आप देख सकते हैं चार फीट तीन फीट महिलाओं के लिए। लंबी कूद की बात करें तो पुरुषों के लिए बारह फीट, महिलाओं के लिए नौ फीट। गोला फेंक की बात करें तो पुरुषों के लिए सोलह पाउंड, महिलाओं के लिए बारह पाउंड। ये देख सकते हैं आप vacancy किस किस श्रेणी में कितना है ये आप देख सकते हैं। जनरल में आप देख सकते हैं अच्छी खासी vacancy है, तीन सौ तैंतीस पद। ये महिलाओं के लिए रिक्त है पद, अलग अलग कैटेगरी वाइज है। और अनुसूचित जाति के लिए सत्रह है, ओबीसी के लिए तीन सौ सत्तासी है और ये पिछड़ा वर्ग के लिए टू एट्टी। ये भी अनारक्षित के लिए इसमें आप देख सकते हैं, सॉरी ये अनुसूचित जाति के लिए था तीन सौ तैंतीस है। अनारक्षित सामान्य यहाँ पे है सात सौ चौबीस, टोटल पोस्ट उन्नीस सौ अट्ठानवे है। अब हम बात कर रहे हैं आगे कि ये vacancy, ये जो इसमें एक पोस्ट और था प्राचार्य अवर निरीक्षक प्रचारी सर्जेंट, इसमें इसके बारे में अगर हम बात करें इसमें कितनी vacancy वगैरह है, क्या इसमें दौड़ वगैरह होगा या ऊंची कूद, इसमें भी देखिए ऊंची कूद होगा, लंबी कूद होगा, ये अलग अलग दे रखा है, आप इसको देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसमें भी vacancy आप देख सकते हैं, अनारक्षित के लिए सामान्य 86 होगा, ये अनारक्षित सूची के लिए चौंतीस है, जनजाति के लिए दो है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए उनतालीस है, पिछड़ा वर्ग के लिए छब्बीस है। ठीक है, अब हम आगे बात करें कि आयु सीमा में छूट केवल बिहार वालों को मिलेगा तो बिहार वाले ले सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन कैसे कर, करें हम इसको देखते हैं एक बार, क्योंकि लोगों को इसी में ज़्यादा प्रॉब्लम होती है।
आप ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आप देख सकते हैं कि 16 अगस्त से फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा, मतलब आज 15 अगस्त है, कल से फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा फिल करने की। और लास्ट डेट आप देख सकते हैं कि 24 सितंबर है। आपको W W dot B P double S C dot B I S dot N I C dot in पर जाके आप फॉर्म को ओपन कर लीजिएगा, आप वहां से फॉर्म फिल कर सकते हैं। और अगर इसमें देखा जाए कि क्या पेमेंट, कितना फीस वगैरह लगेगा, तो ओबीसी और जनरल के लिए आप देख सकते हैं सात सौ रुपये है और अनुसूचित जाति और महिलाओं के लिए चार सौ रुपये है। और जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं वो जनरल में ही आते हैं, इसलिए उनका भी जो पेमेंट होगा सात सौ रुपये है, ठीक है। और आपको और भी अगर इस फुल डिटेल्स को देखना है तो आप इस वेबसाइट पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं नोटिफिकेशन, या फिर हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा और आप पीडीएफ को रीड कर सकते हैं अच्छी तरह से। उसके बाद आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो आपको वहाँ डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है ये, ये जो भी फॉर्म फिलअप करने का प्रोसेस है ये सब आप देख सकते हैं। चलिए अब इस vacancy के और भी vacancy के बारे में आप जानकारी लेने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, अगर ना सब्सक्राइब किए हों, बेल आइकन को प्रेस करिए। Thank you.